जय हिंद एंड हेलो गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GyanDev host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं railway W C R यानी कि West Central Railway apprentice online form दो हज़ार बाईस के बारे में कि कैसे आपको ये फॉर्म फिलअप करना है। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में स्टेप बाय स्टेप रजिस्ट्रेशन से लेकर के प्रिंट तक की पूरी जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर भी जो आप वीडियो में देख पा रहे हो ये हमारी official website jobs Gyan dot in है। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप लिंक ओपन करते तो आपके सामने इस भर्ती की जानकारी आ जाएगी, जहां पर आप इसके एलिजिबिलिटी के बारे में जान सकते हैं कि क्या स्टाइपेंड आपको दिया जाएगा, एज लिमिट कितनी है, कब से लेकर के कब तक आप लोग फॉर्म को भर पाएंगे, किस यूनिट में किस कैटेगरी के लिए कितनी वैकेंसी है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए आपसे दसवीं पास की योग्यता एंड I T I की योग्यता मांगी है। I T I आपकी उसी ट्रेड में होनी चाहिए जिस ट्रेड में आप अप्लाई करना चाहते हैं। एंड ये जो आपकी क्वालिफिकेशन है सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस से पहले पूरी हो जानी चाहिए। जिनके जिनकी इसके बाद में होगी वो एलिजिबल नहीं हो पाएंगे अप्लाई करने के लिए। एंड आपकी एज भी सत्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस तक काउंट की जाएगी। अप्लाई करने के लिए you are O B C को सौ रुपये फीस और एस सी एस टी विकलांग एंड ऑल कैटेगरी फीमेल के लिए कोई फीस नहीं है। सिलेक्शन आपका मेरिट के द्वारा किया जाएगा। अब ये जानकारी आपने जान ली है, अब आपको क्लियर हो गया होगा कि आप इसमें एलिजिबल है या फिर नहीं है। अगर आप एलिजिबल है और आपका इंटरेस्ट है अप्लाई करने का तो आप अप्लाई ऑनलाइन लिंक इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद में आपके सामने वेबसाइट आ जाएगी। अब आप यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करेंगे। अप्लाई पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आप यहाँ पर क्या करेंगे, आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। रजिस्टर पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आता है नेम, तो आपका जो फर्स्ट नेम है टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग वो आपको लिखना है। मिडिल नेम यहाँ पर डालना है, नहीं है तो खाली छोड़ दीजिए। एंड यहाँ पर सर नेम के अंदर आपको आपका लास्ट नेम एंटर करना है। फिर आपको सेम तरीके से आपके जो फादर का नेम है टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग फिल करना है, आपकी मदर्स का नेम फिल करना है। जो आपकी डी ओ बी है वो आप यहाँ पर कैलेंडर के ऊपर क्लिक करके सिलेक्ट करेंगे। पहले आप यहाँ पर ईयर सेलेक्ट करें, फिर यहाँ से जो आपका मंथ है वो एंड यहाँ पर डे, तो आपकी डी ओ बी आ जाएगी। जेंडर आपका जो भी है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। नेशनलिटी आपकी इंडियन रहेगी। रिलीजन आपका जो है वो यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। फिर मैरिटल स्टेटस के ऊपर क्लिक करके आप सेलेक्ट करेंगे कि अनमैरिड हो या फिर मैरिड हो, तो जो भी स्टेटस है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। Then यहाँ पर आता है कैटेगरी, तो जो भी आपकी कास्ट कैटेगरी है वो आपको सेलेक्ट कर लेनी है। S C S T O B C unreserved जो भी है वो आप सेलेक्ट कर, ले, कर लेंगे। क्या आप एक्स सर्विसमैन है? अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। Do you belong to P W D यानी कि bench person with bench mark disability यानी कि विकलांग, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आपको नो करना है। सिलेक्ट आइडेंटिटी कार्ड टाइप, कोई भी एक आईडी, बेसिकली एक ही ऑप्शन है आधार कार्ड का, तो आधार कार्ड सेलेक्ट करेंगे एंड जो आपका आधार कार्ड का नंबर है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। आइडेंटिफिकेशन मार्क फर्स्ट, यानी आपकी बॉडी के ऊपर वो निशान जिससे आपकी शरीर की पहचान होती है, तो जो भी आपकी बॉडी के ऊपर परमानेंट निशान है बॉडी के ऊपर वो आप यहाँ पर लिखेंगे। दूसरा मार्क भी आपसे पूछे, अगर दो मार्क नहीं है तो आप यहाँ पर नो मार्क लिख सकते हैं। मोबाइल नंबर आपका जो है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। ईमेल एड्रेस आप यहाँ पर अपनी एंटर कर देंगे। सिलेक्ट डिवीजन यूनिट, आप इसके ऊपर क्लिक करके ये सेलेक्ट करेंगे कि, कि आपको किस डिवीज़न या फिर यूनिट में अप्लाई करना है। आप यहाँ पर हमारी वेबसाइट के ऊपर आकर के देख सकते हैं कि किस यूनिट में किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है। फिर आप यहाँ पर उसके अकॉर्डिंग अपनी डिवीज़न सेलेक्ट कर लेंगे। नेम ऑफ the trade, आप कौन से ट्रेड पर अप्लाई करना चाहते हैं उस यूनिट में, वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आती है आपके सामने एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। तो सबसे पहले है मैट्रिकुलेशन। तो मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ, तो टेंथ आपने किस बोर्ड से किया है उस बोर्ड का नाम आप यहाँ पर लिखेंगे। किस साल के अंदर आपने पास किया है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। एंड रोल नंबर आपका क्या था टेंथ का वो यहाँ पर आपको लिखना है। सर्टिफिकेट नंबर आपको यहाँ पर लिख देना है। ऑब्टेन्ड मार्क्स, अगर आपके नंबर सी जी पी ए के अंदर अंदर है तो आपको बोला है विदाउट एडिशनल सब्जेक्ट यहाँ पर आपको आपके नंबर देने हैं। तो कितने नंबर आपको आए थे वो यहाँ पर आपको लिखना है, कितने में से आए थे वो आप यहाँ पर लिख देंगे। इसके बाद में यहाँ पर दोस्तों जो आपकी परसेंटेज है वो ऑटोमेटिकली आ जाएगी। अब आता है आपका I T I का जानकारी। तो यहाँ पर है name of board university institute, यानी कि आपने किस इंस्टीट्यूट के द्वारा आपकी जो I T I है वो की है उसका नाम आपको यहाँ पर देना है आपकी इंस्टीट्यूट का। फिर किस साल के अंदर आपने पास किया वो आप यहाँ पर लिखेंगे। तो चलिए हम इसको लिख देते हैं। अब आता है रोल नंबर, तो आपको यहाँ पर आपके फाइनल ईयर का रोल नंबर देना है, आपका सर्टिफिकेट नंबर देना है एंड जितने नंबर आपको प्राप्त हुए थे वो यहाँ पर आपको लिखने हैं। मैं यहाँ पर एक एग्जाम्पल के रूप में आपको ये नंबर लिख करके दिखा रहा हूँ। आप यहाँ पर टोटल मार्क्स लिखेंगे और फिर परसेंटेज आपकी आ जाएगी। सिलेक्ट काउंसिल किसके द्वारा आपने किया, एन सी वी टी या फिर एस सी वी टी, वो आपको सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट रिजल्ट पास फेल, तो यहाँ पर आप पास सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद में जो भी जानकारी आपने भरी है इन सभी को आप वेरीफाई करेंगे एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर आती है एड्रेस डिटेल, तो आपको एक तरफ परमानेंट एड्रेस फिल करना है और दूसरी तरफ कोरस्पॉन्डेंस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस। तो जो भी आपका विलेज टाउन है वो आप यहाँ पर लिख देंगे, जैसे कि जो भी आपका एड्रेस है उसके अकॉर्डिंग। फिर यहाँ पर पोस्ट ऑफिस, जो आपका पोस्ट ऑफिस है वो आप यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद में आपकी तहसील कौन सी है वो तहसील आपको यहाँ पर लिख देनी है। एंड then यहाँ पर आपका जो पुलिस स्टेशन नज़दीकी है वो आप यहाँ पर लिख देंगे। एंड then जो आपकी स्टेट है वो स्टेट आप सिलेक्ट करेंगे। उस स्टेट के अंदर आपकी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है, डिस्ट्रिक्ट आपको सेलेक्ट कर लेनी है और अपना पिन कोड यहाँ पर आपको डाल देना है। ये डालने के बाद इस तरह आता है कि क्या आपका परमानेंट और कोरस्पॉन्डेंस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस सेम है। अगर हाँ तो आप यस कर दीजिए, अगर नहीं तो नो करके अलग से अपना प्रेजेंट एड्रेस भर दीजिएगा। कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस का मतलब होता है प्रेजेंट एड्रेस। अब आता है क्रिएट पासवर्ड। आपको एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, जो भी पासवर्ड आप रखना चाहते हैं वो आप यहाँ पर अपना पासवर्ड डालेंगे। उस पासवर्ड को दोबारा डाल करके वेरीफाई करेंगे, यहाँ पर टिक करेंगे एंड then proceed पर क्लिक करेंगे। अब गाइज जो भी जानकारी आपने शुरू से लेकर के अभी तक भरी है उनका प्रीव्यू आपके सामने है। आप इनमें से अगर कोई जानकारी एडिट करना चाहते तो आप एडिट कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर जानकारी को वेरीफाई करेंगे, यहाँ पर टिक करके कैप्चा कोड फिल करेंगे। एंड अभी भी मैं आपसे कह रहा हूँ कि अगर आप कोई जानकारी एडिट करना चाहते हैं तो एडिट डिटेल्स के ऊपर क्लिक करके कर लीजिएगा, क्योंकि बाद में एडिट का मौका नहीं मिलेगा। अब आप पूरी तरीके से श्योर है तो आपको सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करके यहाँ से ओके कर देना है। ओके करने के बाद में यहाँ पर आपके सामने फोटो एंड साइन का सेक्शन आ जाएगा। आपका रजिस्ट्रेशन I D आपको मिल चुका है, आपको ये नोट कर लेना है। आपका जो फोटो है आपका छः महीने से पुराना नहीं पुराना नहीं होना चाहिए, फॉर्मेट जे पी ई जी या फिर पी एन जी का रहना चाहिए और साइज पाँच सौ के बी से कम ही रहना चाहिए। इस तरह के फोटो एक्सेप्ट होंगे जो यहाँ पर आपको राइट के आइकन के रूप में दिए हैं एंड इस तरह के एक्सेप्ट नहीं होंगे। तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है और जहाँ पर भी आपकी फोटो फाइल है वो आपको सिलेक्ट करनी है। तो चलिए मैं आपको एक रैंडम इमेज अपलोड करके दिखाता हूँ, क्योंकि इस फॉर्म को मैं डेमो के रूप में भर रहा हूँ। तो चलिए हम यहाँ पर आते हैं और मैं इस इमेज को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आपकी जो फाइल है वो यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद आप सिग्नेचर अपलोड करेंगे। सिग्नेचर आपका व्हाइट पेपर के ऊपर होना चाहिए, ब्लैक या फिर ब्लू इंक पेन से, और साइज दो सौ के बी से कम रहना चाहिए। तो आपको चूज फाइल के ऊपर क्लिक करना है, जहां पर भी आपका सिग्नेचर है उसको सेलेक्ट करके यहां से ओपन करना है। अब आता है अपलोड मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट, यानी कि टेंथ का सर्टिफिकेट, जिसका फॉर्मेट पी डी एफ का रखा है, साइज पाँच सौ के बी से कम रहना चाहिए। तो चूज फाइल के ऊपर क्लिक करें, जहां पर भी आपका टेंथ का सर्टिफिकेट है आप उसको अपलोड करें। अगर इमेज के रूप में है तो आपको गूगल में सर्च करना है इमेज टू पी डी एफ, आप वहां पर इमेज अपलोड करके उसको पी डी एफ के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं एंड कन्वर्ट करने के बाद में यहाँ पर आप उसको पी डी एफ के रूप में अपलोड कर दीजिएगा। फिर आपको यहाँ पर I T I का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, इसका फॉर्मेट भी आपका पी डी एफ का ही रखा है, तो जहाँ पर भी आपका I T I का सर्टिफिकेट है वो आप सिलेक्ट करके यहाँ से ओपन कर लेंगे। अब आते हैं, अगर आप S C S T O B C से इस फॉर्म को भर रहे हैं तो आपको आपका कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। सेम तरीके से जहाँ पर आपका कास्ट सर्टिफिकेट है आप उसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से ओपन करेंगे एंड then आप यहाँ पर नीचे प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। अब गाइज आप देख सकते हैं the application form submitted by you is provisionally registered. आपने किसके लिए अप्लाई किया वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो अगर आप इस फॉर्म को S C S T S C S T O B C से भरे तो कोई sorry S C S T से भर रहे तो कोई फीस नहीं है, बट अगर आप जनरल ओ बी सी से भर रहे हैं तो आपको हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फीस जमा करनी होती है। तो यानी कि आपके आपके सामने इस प्रिंट वाले सेक्शन से पहले फीस जमा करने का सेक्शन आएगा। जैसे ही आप अपनी एप्लीकेशन फीस जमा कर देंगे उसके बाद ही आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले पाएंगे। इस प्रकार से आप लोग railway W C R Jabalpur apprentice online form दो हज़ार बाईस को भर पाएंगे। I hope ये प्रोसेस आपको पसंद आया होगा। सो thanks for watching. जय हिंद।